दोस्तों, क्या आप लोगों की भी ब्लॉग की पोस्ट जो आप लोग पब्लिश करते हैं वो इंडेक्स नहीं होती है? आप ज़्यादा टाइम भी वेट करते हैं फिर भी ये इंडेक्स नहीं हो रही है। तो मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ, जिससे आपकी पोस्ट इंस्टेंट इंडेक्स होगी। बिल्कुल एक ही दिन या एक घंटे के अंदर ही आपकी इंडेक्स हो जाएगी। बहुत ही आसान तरीका है, आपको सिंपली कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है। तो मैं एक एक करके सभी स्टेप्स को कवर कर रहा हूँ, आप मुझे देखिए मैं कैसे बता रहा हूँ आपको, वो एक एक स्टेप को आपको फॉलो करना है और आपकी इंस्टेंट इंडेक्सिंग होने लगेगी। तो पहले स्टेप में आप लोगों को यहाँ पर अपने ब्लॉगर पर आ जाना है, यहाँ पर इस डैशबोर्ड पर आप जो भी पोस्ट पब्लिश कर रहे हैं उसका यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए यूआरएल। फिर उसके बाद पहले तो आपको देखना है आपकी पोस्ट यहाँ पर इंडेक्स होकर रैंक हुई है कि नहीं हुई है, पहले कंफर्म करना है आपको अच्छी तरह से। तो आप लोगों को पहले यहाँ पर टाइप करना है साइट और आपको यहाँ पर कॉलन लगाना है और यहाँ पर यूआरएल डाल देना है अपना। पोस्ट का यूआरएल डालने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। तो देखिए आपके सामने ये पोस्ट शो होने लगेगी। ये मेरे एक सब्सक्राइबर की वेबसाइट है, उसकी भी यहाँ पर इंडेक्स नहीं हो रही, इसलिए मैंने उसका यहाँ पर आईडी पासवर्ड से लॉगिन किया हुआ है। तो आप लोगों के लिए मैं यहाँ पर शो करके आपको भी बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये इंडेक्स हो चुकी है, तो इसलिए यहाँ पर ये शो कर रही है। और अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे, आप लोगों को यहाँ पर ऊपर कुछ इस तरह का टेक्स्ट बस दिखेगा, ये पोस्ट नहीं दिखेगी। इसका मतलब है कि आप लोगों की यहाँ पर इंडेक्स नहीं हुई है। तो आप लोगों को क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आप चेक यहाँ से कर सकते हैं। आप सिंपली यहाँ पर भी गूगल वेब मास्टर पर गूगल सर्च कंसोल पर आके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं यूआरएल और आपको सिंपली एंटर कर देना है। तो देखिए यहाँ पर ये अभी इंडेक्स्ड है कम्प्लीटली, कोई भी इशू नहीं है। आपके में यहाँ पर आ रहा होगा URL not found on Google. तो आपको यहाँ पर इस, इसके लिए क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपने चेक कर लिया कि आपका यूआरएल यहाँ पर रैंक नहीं हुआ है, तो अब आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है अपने गूगल सर्च कंसोल पर अपनी वेबसाइट की, और यहाँ पर आप लोगों को लेफ्ट साइड में मिल जाएगा कवरेज का ऑप्शन। आप लोगों को कवरेज पर क्लिक करना है। कवरेज पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर वैलिड एक्सक्लूडेड दो दिखेंगे, तो आप लोगों को यहाँ पर इसे ऑफ कर देता हूँ मैं। यहाँ पर एक्सक्लूडेड पर कर लेना है सिलेक्ट। देखिए एक्सक्लूडेड पर कितने सारे ये शो कर रहा है, थ्री थर्टी शो कर रहा है। आपके में बीस, तीस, पचास कितने भी शो कर सकता है, जितने यहाँ पर ये एक्सक्लूडेड पे आपको नीचे आना है पहले तो। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा डिस्कवर्ड करंटली नॉट इंडेक्स्ड। देखिए ये यहाँ पर अभी यहाँ पर जीरो you R L आपके में दस, पंद्रह, पचास जितने भी आपके होंगे, ये यानी कि गूगल ने डिस्कवर कर लिया लेकिन इंडेक्स नहीं किए हैं। तो इनमें कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत कमी रहती है, इसलिए ये इंडेक्स नहीं हो रहे हैं। तो आप कैसे कर सकते हैं इन्हें, आप लोगों को जो मैं स्टेप्स बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है। पहली बात तो आप लोगों को SEO फ्रेंडली आर्टिकल लिखना है और थोड़ा बड़ा आर्टिकल लिखिएगा। और आप लोगों को पोस्ट पब्लिश करने के बाद यहाँ पर एक बार सबमिट कर देना है सर्च कंसोल पर, ताकि आप लोगों की जल्दी इंडेक्सिंग हो। और फिर उसके बाद आप लोगों को साइट मैप, यहाँ पर देखिए मैं आ गया वापस से गूगल सर्च कंसोल पर, ये थर्ड स्टेप है। आप लोगों को यहाँ पर लेफ्ट साइड में साइट मैप का ऑप्शन मिल जाएगा। साइट मैप पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप लोगों को अपने नीचे साइट मैप शो हो जाएगा कि आपके कौन से साइट मैप बने हुए हैं। तो आप लोगों को ये वाला मैं क्लिक कर देता हूँ और देखिए यहाँ पर slash site map dot X M L, ये इन्होंने ऐसा बनाया है साइट मैप, तो आप लोग इसे कॉपी कर लेना। आपके में site map underscore index dot X M L लिखा होगा। फिर आप लोगों को उसे यहाँ पर री इंडेक्स करना है। देखिए यहाँ पर ये मैंने एंटर किया, इस स्लैश को मैं हटा देता हूँ क्योंकि स्लैश यहाँ पर पहले से लगा हुआ है। अब आप लोगों को इसे कर देना है सबमिट। आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट कितनी डली हुई है और ये हो जाएगी बिल्कुल रिन्यू। मैं आपको दिखाता हूँ।
जैसे ही मैं इसे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर सबमिट करता हूँ तो आपको भी यही करना है। अपनी पोस्ट जब भी आप पब्लिश करें, फिर उसके बाद ये ज़रूर कर दीजिएगा, सबमिट कर दीजिएगा एक और बार साइट मैप। देखिए साइट मैप सक्सेसफुली ऐड हो चुका है और देखिए ये डेट भी इंक्रीज हो गई है। जितनी डेट थी उससे लेटेस्ट डेट अब डल चुकी है। तो आपको ऐसे ही कर लेना है एक बार इंडेक्स और फिर उसके बाद आप लोगों को इसका एक नोटिफिकेशन भी सेंड करना होगा। तो नोटिफिकेशन सेंड करने के लिए आपको एक यूआरएल बनाना होगा एक कस्टम तरीके से। वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी स्क्रिप्ट दे दूँगा, उसे आप कॉपी कर लीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर लूँगा अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड नहीं होता है तो। और अब आप लोग थर्ड स्टेप को फॉलो कीजिए जो आप लोगों को करना होगा अपने blogger में। तो आप लोगों को यहाँ पर blogger पर आना है और लेफ्ट साइड में आ जाना है सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर नीचे आना है। आप लोगों को यहाँ पर नीचे आना है और ये क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग लिखा हुआ है, तो आप लोगों को इसे इनेबल कर लेना है। आपके में अगर डिसेबल हो तो इन दोनों को आपको इनेबल रखना है, enable custom robot dot T X T और ये। और आप लोगों को एक custom robot dot T X T file भी बनानी होगी। अगर आपको वो बनानी नहीं आती है तो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपको उसका वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो कमेंट आप लोग कर दीजिएगा। ये आपको फाइल बनानी होती है और दोनों इनेबल रखेगा तो आपकी इंडेक्सिंग जरूर होगी। और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जो आपको फॉलो करना होगा इंडेक्सिंग फास्ट करने के लिए। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर आ जाना है पोस्ट पर और यहाँ पर आप लोगों को जो यूआरएल कॉपी मैं कर लेता हूँ लेटेस्ट पोस्ट का, जिसे आपको इंडेक्स करवाना हो। और फिर उसके बाद आपको आना है गूगल सर्च कंसोल पर और यहाँ पर आप लोगों को सबमिट करना होगा इस यूआरएल को। देखिए मैं आपको सबमिट करके दिखाता हूँ, आपको एक बार सबमिट करके देखना है। तो आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं, ये तो यहाँ पर यूआरएल इज ऑन गूगल, आपके में आ सकता है URL is not on Google. तो यूआरएल गूगल में नहीं है तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर test U R live URL का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही रिक्वेस्ट कर देंगे इंडेक्सिंग, फिर उसके बाद आपको क्लिक करना है टेस्ट लाइव यूआरएल। मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ क्योंकि ये पहले से इंडेक्स्ड है पोस्ट। तो जैसे ये लाइव यूआरएल होता है मैं आपको दिखा दूँगा आपको क्या करना है। तो देखिए आपको लाइव यूआरएल में तुरंत ये ऐसा टेक्स्ट शो होने लगा है। ये आप लोगों को यहाँ पर देख लेना है कि कोई यहाँ पर मिस्टेक तो नहीं है, मतलब कि कोई एरर तो नहीं आ रहा। देखिए सब में ग्रीन टेक बना हुआ है और ये पहले से इंडेक्स्ड है पोस्ट। आपके में अगर सब में ग्रीन टेक बना हुआ है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये इंडेक्स हो जाएगी। आपको कुछ स्टेप्स जो मैं बता रहा हूँ वीडियो को एंड तक देखेगा और सारे स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा, वो इंडेक्स हो जाएगी और फिर बाद से आपकी इंस्टेंट इंडेक्स होने लगेगी। अब आप लोगों को नेक्स्ट स्टेप क्या करना है वो मैं बताता हूँ। आप लोगों को सिंपली इसे पिंग करना होगा अपनी पोस्ट को। तो देखिए ये मैं लेटेस्ट पोस्ट है, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। आप लोगों को सर्च करना है पिंगोमेटिक और फिर उसके बाद यहाँ पर आ गया पिंगोमेटिक डॉट कॉम। आप लोगों को इसे ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको पिंग सबमिट करना होगा अपनी वेबसाइट का। तो देखिए ये हमारा हो चुका है ओपन। अब आपको यहाँ पर ब्लॉग नेम लिखा हुआ है, तो आप लोगों को यहाँ पर जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो फिल करनी है। ब्लॉग नेम पर आपको अपने पोस्ट का टाइटल और ब्लॉग होम पेज, तो हाँ यहाँ पर आपको अपने ब्लॉग का यूआरएल डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने पोस्ट का यूआरएल डाल दिया, मुझे पोस्ट इंडेक्स करनी है तो मैं उसका ओपन कर रहा हूँ। और आप लोगों को उसका नेम जो पोस्ट का टाइटल है वो आप लोगों को यहाँ से कॉपी कर लेना है, मैं कर लेता हूँ। तो ये मैंने कॉपी कर लिया और अब हम लोग यहाँ पर आ गए हैं वापस से और पोस्ट नेम पर ये फिक्स कर दिया आपने, पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पर देखिए R S S U R L optional लिखा हुआ है, तो आप इसे एज इट इज़ रहने दीजिए, कुछ भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर comment server check check all, तो आप लोगों को यहाँ पर सबको टिक कर देना है।
और फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सेंड पिंग पर क्लिक कर देना है सिंपली। तो देखिए ये सेंड हो चुका है ping ping completed, pinging complete हो चुका है। ऐसे ही जितने भी आप लेटेस्ट पोस्ट कर रहे हैं, आर्टिकल पब्लिश जितने भी कर रहे हैं, सबको यहाँ पर पिंग करते जाइए और जितने मैंने स्टेप्स बताए सबको फॉलो कीजिए अपनी हर पोस्ट पे, तो आप लोगों की इंस्टेंट इंडेक्सिंग होनी शुरू हो जाएगी। और आप लोग रेगुलर पोस्ट डालने का ध्यान दीजिए, अगर आप लोग रेगुलर पोस्ट डालते तो इंडेक्सिंग ज़्यादा मैटर करेगी, आपकी जल्दी इंडेक्सिंग होगी अगर आप डेली आर्टिकल डालते हैं तो। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आप लोग अपने ब्लॉगर पर फास्ट इंडेक्सिंग कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो SUBSCRIBE करने से साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।